नमस्कार साथियों, एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करना चाहूँगा हमारे YouTube channel education news only के माध्यम से। दोस्तों, आज 8 जून 2023 को हम ईओ और आरओ के एग्ज़ाम के बारे में चर्चा करेंगे। क्या एग्ज़ाम रद्द हो सकता है और अगर रद्द नहीं होगा तो कट ऑफ के बारे में चर्चा करेंगे और शत प्रतिशत कट ऑफ के बारे में चर्चा होगी। इतने मार्क्स पे जो है आप कंफर्म रूप से सिलेक्ट हो जाएंगे। रिजल्ट को लेकर भी बात कर लेंगे, ऐसे तमाम प्रकार के टॉपिक पे बात करेंगे जो बच्चों के मन में डाउट बनता है। तो दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है बस कि अगर आप पहली बार इस चैनल के माध्यम से विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर प्रकार का जो अपडेट है ईओ और आरओ एग्ज़ाम के रिलेटेड आपको टाइम पे मिल सके। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए दोस्तों, अभी तक रद्द लेने को लेकर कोई ऐसी ठोस अपडेट नहीं मिल रही है, लेकिन जिस प्रकार से आपको पता है कि सेम पारी के अंदर यानी पहली पारी में दूसरी पारी में सेम टू सेम क्वेश्चन आए थे, तो बच्चों ने ऑब्जेक्शन लगाया, कुछ बच्चे हाई कोर्ट में चले गए और उसके बाद में नकल वाला भी मामला चल रहा है। तो करीब करीब तीन लाख बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है। तो बच्चों के कारण हाई कोर्ट ने जो जवाब है वो rpsc से मांगा है, लेकिन rpsc क्या कर रही है, अभी तक थोड़ा वेट करवा रही है। तो जब तक कोई ठोस पुख्ता सबूत नहीं मिल जाते हैं तब तक कोई चीज़ जो है कहना पॉसिबल नहीं है। तो अभी तक जो आपको जानकारी मिलती है रद्द के रिलेटेड, कैंसिल के रिलेटेड, अभी इस भ्रम में आप ना रहे। अभी अपने को सिर्फ रिजल्ट का इंतज़ार करना है और कट ऑफ का भी इंतज़ार करना है। अगर रद्द होता है तो अच्छी बात है, लेकिन रद्द नहीं होता है तो कितने स्कोर पे आप जो है सेलेक्ट होंगे और कट ऑफ रिजल्ट पर क्या न्यूज़ हो सकती है। तो मैं आगे बढ़ना चाहूँगा यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि कट ऑफ बनाने के लिए हमने कौन-कौन से फैक्टर इस्तेमाल किया है। तो हमने प्रीवियस वैकेंसी की कट ऑफ पे थोड़ा सा ध्यान रखा है, अटेंडेंस पे ध्यान रखा है, एग्ज़ाम के लेवल को चेक किया है, बच्चों के कमेंट्स पढ़े हैं, पोल वाला जो यहाँ पर एक बेस था उसका भी इस्तेमाल किया है, कुछ टीचर और एक्सपर्ट की यहाँ पर राय लेकर, उनकी एडवाइस लेकर कुछ डेटा उन्होंने जो हमको दिए थे उनको भी एनालिसिस किया है और स्टूडेंट्स से मिलकर जो हमने उनसे फीडबैक लिया है, उनका क्या जो यहाँ पर प्रतिक्रिया था उसके अकॉर्डिंग बात करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हमने बिल्कुल इन सभी फैक्टर का इस्तेमाल करके एक मैक्सिमम स्कोर तैयार किया है। अगर आप इस मैक्सिमम स्कोर को तैयार करते हैं तो डीवी के लिए जो है आपका सिलेक्शन हो जाएगा, यानी हम हमारे चैनल के माध्यम से डीवी की कट ऑफ बता देते हैं। तो अगर आप जनरल कैटेगरी के अंदर है और 101 क्वेश्चन आपके राइट हो रहे हैं तो कंफर्म ही आपका डीवी के लिए कॉल हो जाएगा। ओबीसी के अंदर अगर आप 100 क्वेश्चन बना रहे हैं, 100 क्वेश्चन राइट है तो कंफर्म ही हो जाएगा। ईडब्ल्यूएस और एमबीसी के अंदर 90 क्वेश्चन राइट होने पर आप सभी आगे बढ़ेंगे। एससी के लिए 96 क्वेश्चन, तो एसटी के लिए 94 क्वेश्चन। तो अगर इतने क्वेश्चन आपके राइट हो रहे हैं, हालांकि पोस्टें कम हैं, तो बच्चे इस भ्रम में कि कट ऑफ तो कहीं ना कहीं हाई जाएगी, लेकिन दोस्तों दो गुना की कट ऑफ है ये, और जब फाइनल कट ऑफ आएगी तो उसमें थोड़ा फेरबदल हो सकता है, उसके लिए अलग वीडियो बनाई जाएगी। अब दोस्तों मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगा आपके रिजल्ट के रिलेटेड टॉपिक पे। तो ये अगर मामला हाई कोर्ट में जा रहा है तो फिर थोड़ा सा लंबा खिंच सकता है, तो जुलाई अगस्त तक जो है रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि वैकेंसी जब हाई कोर्ट में चली जाती है तब तक तो आप समझ ही जाओ। Thank you.